लुका रचित सुसमचार, उन्नीस माध्याय वह यरीहों में प्रवेश करके जा रहा था, और देखो जक्कई नाम एक मनुष्थ था, जो चुंगी लेने वालों का सरदार और धनी था, वह ईश्यू को देखना चाहता था, कि वह कौन सा है, परंतु भीड के कारण देख न सकता था, क्योंकि वह नाटा था, तब उसको द रश्टी करके उससे कहा, हे जक्कई, जट उतरा, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना अवश्य है, वह तुरंत उतर कर आनंद से उसे अपने घर को ले गया, यह देखकर सब लोग कुड़कुडा कर कहने लगे, वह तो एक पापी मनुष्थ के यहां जा उतरा है, जक् होकर प्रभु से कहा, हे प्रभु देख, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को देता हूँ, और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है, तो उसे चौगुना फेर देता हूँ, तबीश्यों ने उससे कहा, आज इस घर में उध्धार आया है, इसलिए कि यह भी इब्राहीम का एक पुत्र है, क्योंकि मनुष्य का पुत्र खोय हूँ को ढूणने और उनका उध्धार करने आया है, जब वे ये बाते सुन रहे थे, तो उसने एक द्रश्टान कहा, इसलिए कि वे यरुश्लेम के निकट था, और वे समस्ते थे, कि परमेश्वर का राज अभी प्रगट हुआ चाहता है, सो उसने कहा, एक धनी मनुष्य दूर देश को चला, ताकि राजपद पाकर फिर आये, और उसने अपने दासों में से दस को बुला कर उन्हें दस मोहरें दी, और उनसे कहा, मेरे लौट आने तक लेन देन करना, परंतु उसके नगर के रहन लोट आया, तो ऐसा हुआ कि उसने अपने दासों को, जिन्हें रोकर दी थी, अपने पास बुलवाया, ताकि मालुम करे कि उन्होंने लेन देन से क्या-क्या कमाया, तब पहले ने आकर कहा, हे स्वामी, तेरे मोहर से दस और मोहरे कमाई हैं, उसने उससे कहा, धन्य, हे उत पांच और महरे कमाई हैं। उसने उससे भी कहा कि तू भी पांच नगरों पर हाकिम हो जा। तीसरे ने आकर कहा हे स्वामी देख तेरी महरे ये हैं। जिसे मैंने अंगोचे में बांध रखी। मुझे तुझे दोशी ठहराता हूं। तू मुझे जानता था कि कठोर मनुश्य हूं। जो मैंने नहीं रखा उसे उठा लेता और जो मैंने नहीं बोया उसे काटता हूं। तो तूने मेरे रुप्य कोठी में क्यों नहीं रख दिये कि मैं आकर ब्याज समेत ले लेता। और जो लोग निकट खड़े थे, उसने उनसे कहा, वह मोहर उससे ले लो और जिसके पास दस मोहरे हैं उससे दे दो।। उन्हों ने उससे कहा, हे सवामी, उसके पास दस मोहरे तो है। यहां लाकर मेरे सामने घात करो। ये बातें कहकर वहे रुशलेम की ओर उनके आगे आगे चला। और जब वहे जैतून नाम पहाड पर बैतफगे और बैतनिहा के पास पहुचा, तो उसने अपने चेलों में से दोग को यह कहके भेजा कि सामने के गाओं में जाओ और उसमें पहुचते ही एक गदही का बच्चा, जिस पर कभी कोई सवार नहीं हुआ, बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा, उसे खोल कर लाओ, और यदि कोई तुमसे पूछे कि क्यों खोलते हो, तो यह कह देना कि प्रभू को इसका प्रियोजन है। जो भेजे गए थे, उन्होंने जा जैसा उसने उनसे कहा था, वैसा ही पाया, जब वे गदहे के बच्चे को खोल रहे थे, तो उसके मालिकों ने उनसे पूछा, इस बच्चे को क्यों खोलते हो, उन्होंने कहा, प्रभू को इसका प्रियोजन है, वे उसको इश्य के पास ले आए, और अपने कपड़े उस ब मार्ग में बिच्चाते जाते थे, और निकट आते हुए, जब वे जैतून पहार की धलान पर पहुँचा, तो चेलों की सारी मंडली, उन सब सामर्थ के कामों के कारण, जो उन्होंने देखे थे, आनंदित होकर, बड़े शब्द से परमेश्वर की स्तुति करने लगी, कि धन्य है वह राजा, जो प्रभू के नाम से आता है, स्वर्ग में शान्ती और अकाश मंडल में महिमा हो, तब भीड में से कितने फरीसी उससे कहने लगे, हे गुरू, अपने चेलों को डांट, उसने उत्तर दिया, कि तुम से कहता हो, यदि ये चुप रहें, तो पत्थर चिला उठेंगे, जब वह निकट आया, तो नगर को देखकर उस पर रोया, और कहा, क्या ही भला होता, कि तू, हाँ, तू ही, इसी दिन में कुशल की बातें जानता, परंतु अब वे तेरी आँखों से छिप गई हैं, क्योंकि वे दिन तुझ पर आएंगे, कि तेरे बैरी मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे, और चारों ओर से तुझे दबाएंगे, और तुझे और तेरे बालकों को जो तुझ में हैं, मिट्टी में मिलाएंगे, और तुझ में पत्थर पर पत्थर भी न छोडेंगे, क्योंकि तुने वे अवसर, जब तुझ पर क्रपा द प्रश्टी की गई ना पहचाना तब वह मंदिर में जाकर बेचने वालों को बाहर निकालने लगा और उनसे कहा लिखा है कि मेरा घर प्रार्थना का घर होगा परंतु तुमने उसे डाकूँ की खोह बना दिया है और वह प्रते दिन मंदिर में उपदेश करता था और प्रजक और शास्त्री और लोगों के रईस उसे नाश करने का अवसर ढूरते थे परंत कोई उपाए ना निकाल सके कि यह किस प्रकार करें क्योंकि सब लोग बड़ी चाह से उसकी सुनते थे